बोलते हैं कि 40 या 55 से कम चलानी चाहिए, क्योंकि इसका जो मेन रीज़न है, ये देख रहे हो आप हमारा engine. Hello guys, welcome back to my YouTube channel tech biker. कैसे हो आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे, बिल्कुल सेफ होंगे। सो गाइस, आज के जो वीडियो का टॉपिक है ना, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा प्लीज़ गाइस वीडियो को एंड तक देखना। और साथ ही में जो इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, जो इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए ना, प्लीज़ गाइस मेरी एक आध वीडियो और चेक कर लेना। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, मेरी ऑनेस्टी अच्छी लगती है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को अपने फ्रेंड्स वगैरह में शेयर करना। फ्रेंड्स वगैरह में शेयर करोगे तो थोड़ा सा भाई नए लोग ऐड होंगे, नए लोग वीडियो को देखेंगे तो थोड़ी सी रीच मिल जाएगी, तो प्लीज़ ये सब चीज़ें कर देना। अब आते हैं आज के अपने मेन टॉपिक पे। इसमें क्या ना, मैं आपको बताने वाला हूँ कि बाइक को First Service से पहले कैसे चलाना है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग को कन्फ्यूज़न होती है और ये कन्फ्यूज़न भी ना यूट्यूबर्स ने क्रिएट कर रखी है। मैं ऑनेस्टली बताऊँ तो कुछ यूट्यूबर्स का कहना है कि First Service से पहले बाइक को आराम से चलाना चाहिए, कुछ लोगों का कहना है कि नहीं भाई, बाइक को First Service से पहले आप भगा दो, बाइक में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, और ये पुरानी बातें थी कि बाइक को First Service से पहले आराम से चलाना है। तो ये चीज़ें आज मैं अच्छे से क्लियर कर दूंगा। इसके लिए क्या किया ना, मैंने सर्विस सेंटर पे बात की, आर्टिकल्स वगैरह रीड किए और भी लोगों से मैंने बात की, तो जो कंक्लूजन निकला है वो मैं आपको बताता हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना। तो ये खड़ी है हमारी Pulsar N160, इसी के अकॉर्डिंग मैं सब कुछ बताऊँगा आपको, और यही इसी को एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग कि एक मिडिल सेगमेंट की बाइक को कैसे चलाना चाहिए। सबसे पहले भाई एक बार आप लोग इंजन देख लो। तो मेन चीज़ होता है क्या है ना कि First Service से पहले बाइक हमेशा कंपनी वाले बोलते हैं कि 40 या 55 से कम चलानी चाहिए, क्योंकि इसका जो मेन रीज़न है, ये देख रहे हो आप हमारा इंजन, इंजन के अंदर जितने भी पार्ट पुर्जे लगे होते हैं वो क्या होता है, एकदम नए होते हैं और घिसे नहीं होते हैं। तो अगर आप लोग भाई स्टार्टिंग में बाइक को भगा दोगे ना, तो होगा क्या कि जो इसके अंदर के पार्ट पुर्जे हैं वो सही से घिसेंगे नहीं और उनमें प्रॉब्लम आ सकती है। और अगर आप आराम आराम से चलाओगे, जितने भी मतलब साफ्ट वगैरह होते हैं या जितनी भी अंदर की टाइमिंग चैन वगैरह जो भी चीज़ें होती हैं, अगर आप उन्हें धीरे धीरे चलाओगे तो हल्का सा वो घिसते हैं और अपनी सही पोजीशन ले लेते हैं और प्रॉपर अच्छे से वो सेट हो जाते हैं। तो इसीलिए कहा जाता है कि बाइक को 40 या 50 से कम चलाना चाहिए। और 50 से कम चलाने का मतलब ये नहीं है कि आपने फर्स्ट गियर में या सेकंड गियर में 50 भगा दी, नहीं, गियर के अकॉर्डिंग आपको भगाना चाहिए। जैसे आपका यहाँ पे है मीटर दे रखा है, तो कोशिश करना ना कि 400 या 4 इससे नीचे ही आपकी बाइक रहे, मतलब हर गियर की एक स्पीड होती है, उसी के अकॉर्डिंग आपको बाइक चलानी है। ऐसा नहीं है कि आपको भाई भगा दी 50 से नीचे बोला गया तो आप दूसरे ही गियर में बाइक को 50 चला रहे हो, ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अब आते हैं सेकंड पॉइंट पे, जो हमारी बाइक की मेन चीज़ है पेट्रोल। तो एक चीज़ आप हमेशा ध्यान रखना, जब भी बाइक लेना ना तो आप अपने शोरूम पे पता कर लेना या सर्विस सेंटर पे पता कर लेना। बहुत से बार ऐसा क्या होता है, शोरूम वालों को उतनी नॉलेज नहीं होती, उनको बस भाई बाइक बेचना होता है, बट सर्विस सेंटर वाले जो सर्विस करता है वो अच्छे से बता पाते हैं। तो पता कर लेना कि आपकी बाइक में कौन सा पेट्रोल ज़्यादा सही रहेगा। अब जैसे बहुत से लोग क्या करते हैं, एक्टिवा में एक्स्ट्रा प्रीमियम डलवा लेते हैं, स्पीड डलवाते हैं, तो भाई मेरे अकॉर्डिंग जहाँ तक मैंने पता किया वो यूजलेस है। अगर आपका काम सुई से हो रहा है तो तलवार की वहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो वैसा ही सीन है कि अगर आपकी बाइक में नॉर्मल पड़ता है तो हमेशा नॉर्मल डलवा, बट अगर कंपनी रिकमेंड करती है कि एक्स्ट्रा प्रीमियम या स्पीड पड़ता है इसमें, तो आप हमेशा उसे ही डलवाओ, प्लीज़ उसे चेंज मत करना। या तो अगर आप नॉर्मल डलवा रहे हो तो लाइफ टाइम फिर नॉर्मल ही डलवाते रहो, वो ज़्यादा सही है। और अगर एक्स्ट्रा प्रीमियम डलवाते हो तो हमेशा वही डलवाते रहो, ठीक है। साथ ही में एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि जैसे ये बी एस सिक्स है, ये सब एफ आई इंजन हो चुके हैं, इसमें क्या होता है ना कि आपको बाइक में हमेशा तीन लीटर से ऊपर पेट्रोल रखना ही रखना है। बहुत से लोग अब उसमें गड़बड़ कर देते, तो उनको मैं एक सिंपल सा सॉल्यूशन बताना चाहूँगा कि आप लोग क्या करो। आपने बाइक खरीदी या कभी भी बाइक में एक हज़ार का पेट्रोल डलवा लो, ठीक है, एक हज़ार का पेट्रोल डल चुका। अब जैसे ही मान के चलो पाँच सौ रुपये का पेट्रोल आपने यूज़ कर लिया या छः सौ रुपये का यूज़ कर लिया, चार सौ का बचा, तो अब आप ये मान लो कि आपका पेट्रोल ख़त्म होने वाला है, आपको फिर से पेट्रोल डलवाना है। इससे क्या होगा, आपकी बाइक में हमेशा पेट्रोल रहेगा। और साथ ही में एक जो सबसे ज़्यादा बड़ा फ़ायदा होगा कि आप मान लो चले गए पेट्रोल पंप पे और हो सकता है कि उस दिन वहाँ पे स्पीड या एक्स्ट्रा प्रीमियम अवेलेबल ना हो, तो अगर आपकी बाइक में पेट्रोल नहीं होगा तो आपको मजबूरी में नॉर्मल डलवाना पड़ेगा। बट आपकी बाइक में तो चार लीटर या पाँच लीटर है ना, तो आप नेक्स्ट डे आके फिर से स्पीड या एक्स्ट्रा प्रीमियम डलवा सकते हो, तो इससे आपको प्रॉब्लम भी नहीं होगी और बाइक की लाइफ भी अच्छी बनी रहेगी। तो First Service से पहले इन सब चीज़ों का प्लीज़ ध्यान देना कि पेट्रोल हमेशा सेम होना चाहिए और तीन लीटर से ज़्यादा होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि तीन लीटर से कम हो गया तो कुछ बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ जाएगी, बट चांसेस रहते हैं कि हो सकता है कि आपका जो फ्यूल इंजेक्शन है, एफ आई जिसे कहते हैं, वो ख़राब हो जाए, तो उसको बचाने के लिए और बाइक की लाइफ और माइलेज बढ़ाने के लिए कोशिश करना तीन लीटर से ऊपर फ्यूल रखना। आते हैं थर्ड पॉइंट पे अपने, और एक चीज़ नोटिस करना, मैं एक पॉइंट पे ना दो पॉइंट बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो थर्ड पॉइंट क्या है, जो आप लोग पूछते हैं तो भाई पिलियन सीट कंफर्ट कैसा है, तो भाई पिलियन सीट कंफर्ट तो अच्छा है, बट एक चीज़ आप हमेशा ध्यान रखना कि First Service से पहले ट्रिपलिंग तो देखो एक तो वैसे भी अलाउ नहीं होती है, ठीक, और ट्रिपलिंग कभी बाइक पे करना भी नहीं, और First Service से पहले तो भाई बिल्कुल भी मत करना, और साथ ही में कुछ ज़्यादा वेट वाली चीज़ बाइक पे मत रख लेना। इससे क्या होगा, जब ज़्यादा वेट पड़ेगा ना तो आपके इंजन को ज़्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा, ज़्यादा पावर जनरेट करनी पड़ेगी, तो इससे आपके इंजन में प्रॉब्लम आ सकती है। तो First Service से पहले भाई ट्रिपलिंग नहीं करना है, ज़्यादा वेट नहीं डालना है बाइक पे, इस चीज़ का प्लीज़ ध्यान रखना। और एक आप लोग को बोनस पॉइंट बता देता हूँ भाई, बाइक में ना हवा मतलब टायर में हवा सही से रखना। देखो इससे इंजन पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, या इंजन पे मान के चलो कोई खास इफेक्ट नहीं पड़ेगा, बट हाँ अगर हवा कम होगी तो आपकी बाइक जो है ना माइलेज कम देगी, थोड़ा सा प्रेशर पड़ता है लेकिन वो इतना कुछ बड़ा वाला प्रेशर नहीं पड़ता है, इफेक्ट नहीं आता है।
बट मेन चीज़ है कि भाई First Service से पहले चलाना कैसे, इसमें काफ़ी ज़्यादा लोग कंफ्यूज रहते हैं और सही से कर नहीं पाते हैं। तो एक बार मैं आपको पास से दिखाता हूँ कि क्या चीज़ करना है। सबसे पहले भाई जब भी आप चला रहे हो ना तो आपको ऐसे ग्रिप पकड़नी है। बहुत से लोग क्या करते हैं, ऐसे हाथ रख लेते हैं, उससे क्या होता है ना कि पता भी नहीं चलता हमारा जो ब्रेक है ये अप्लाई रहता है, ठीक है, और जो हमारा लेफ्ट साइड पे क्लच है ये अप्लाई रहता है। तो हमेशा हाथ को ऐसे रिलैक्स पोजीशन में रखो, ऐसे कभी मत रखना, क्योंकि स्टार्टिंग में भाई लोगों को उतनी नॉलेज नहीं होती है तो वो गड़बड़ कर ही देते हैं। वो सोच भाई डर के मारे या वैसे भी आदत बन जाती है, वो ऐसे ही रख के चलाते हैं। बट ऐसे नहीं करना, क्योंकि आप कभी भी ऐसे हल्का सा रखोगे ना तो ये अप्लाई ही रहेगा। तो हाथ हमेशा ऐसे रखना, और ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा मेन है। और साथ ही में कभी भी खड़ी बाइक पे ना ऐसे रेव मत करना, प्लीज़ रेव मत करना, उससे भी इंजन पे लोड पड़ता है। अब आते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि जब भी आप सुबह बाइक को निकाल ले हो तो एक काम करना, बाइक को ना स्टार्ट कर देना। ये First Service नहीं, First Service के बाद भी आप इसे कर सकते हो, लेकिन स्पेशली First Service से पहले ज़रूर करना कि आपने सुबह बाइक निकाल दी तो जैसे आप अगर रेगुलर चला रहे हो तो, तो केवल एक मिनट के लिए भी स्टार्ट करके बस छोड़ देना। बट अगर जैसे आप अल्टरनेट चला रहे हो, दो से तीन दिन का गैप कर रहे हो, तो मान के चलो दो से तीन मिनट बाइक को कोल्ड स्टार्ट करके छोड़ देना, रेव मत करना बिल्कुल भी। उससे क्या होगा ना, जैसे बाइक का इंजन ऑयल पूरा नीचे चला आता है तो आप लोग स्टार्ट कर दोगे तो बाइक का इंजन ऑयल जहाँ जहाँ जाना है अच्छे से पहुँच जाएगा। उसके बाद आप अपनी बाइक नॉर्मली चला सकते हो। और अगर ऐसा नहीं करोगे तो भाई बाइक का जो इंजन है ना, अगर उससे मतलब जितने भी पार्ट है अगर वहाँ पे इंजन ऑयल नहीं पहुँचा होगा तो थोड़ा सा ज़्यादा रब हो जाते हैं, तो थोड़ा सा उसमें प्रॉब्लम आने के चांसेस हैं। तो हमेशा कहा जाता है कोल्ड स्टार्ट करना बहुत ही ज़रूरी है, और स्पेशली ठंडियों के टाइम में तो भाई और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये। एक चीज़ का आप लोग स्पेशली ध्यान रखना कि भाई First Service से पहले रैश ड्राइविंग बिल्कुल भी मत करना और बार बार ब्रेकिंग मत करना, ठीक है। आराम से चलाना First Service से पहले, ठीक है। ये पूरे मैंने आपको एक एक करके पॉइंट बता दिए, एक बार रिवीजन कर लेते हैं, जल्दी से पॉइंट बताता हूँ, उसके बाद वीडियो खत्म करता हूँ। जैसे कि First Service से पहले हमें 50 के ऊपर नहीं जाना है, 40 के आसपास चलाना है। बट ऐसा नहीं है कि आप सेकंड गियर में 45 चला रहे हो या फिफ्थ गियर में 20 की स्पीड चला रहे हो। गियर के अकॉर्डिंग ही हमें चलाना है कि जिस गियर में हमें जितनी स्पीड चलानी चाहिए, उससे क्या होगा, हमारे इंजन पे लोड नहीं पड़ेगा, ठीक है। ये एक तरीके से मान लो दो पॉइंट हो गए आपके। थर्ड पॉइंट पेट्रोल, आपको हमेशा एक ही पेट्रोल डलवाना है, ठीक है। जैसे आप एक्स्ट्रा डलवा रहे हो तो एक्स्ट्रा डलवाओ, नॉर्मल डलवा रहे हो तो नॉर्मल डलवाओ, और साथ ही में तीन लीटर से ज़्यादा फ्यूल अपनी बाइक में रखना, ठीक। उसके बाद ट्रिपलिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है आपको, ट्रिपलिंग को बिल्कुल अवॉइड कर दो। साथ ही में ऐसा नहीं है कि दो लोग बैठ गए और पीछे कोई बड़ा सा बोरा लाद लिया और वेट डाल लो, नहीं, बाइक पे First Service से पहले हमें ज़्यादा वेट नहीं डालना है। वेट डालोगे तो भाई इंजन को फोर्स लगेगी और ज़्यादा पावर जनरेट करनी पड़ेगी, जिससे इंजन में प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक।
साथ ही में जो मैंने एक छोटा सा पॉइंट बताया था कि टायर में हवा चेक करवाते रहना, वो सही रहेगा आप लोग के लिए। उसके बाद जो मेन चीज़ है कि आपको चलाना कैसे है, यहाँ पे हाथ नहीं रखना है, हाथ हमेशा ऐसे रखना है, वरना ये अप्लाई हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। ठीक है, तो I hope guys आपको वीडियो पसंद आई होगी। देखो हो सकता है थोड़ी सी बोरिंग हो रही हो, बट भाई नॉलेज वाली चीज़ें हमेशा बोरिंग लगती हैं, जैसे पढ़ाई हमें बोरिंग लगती है, तो वैसा ही इसे ही मान के चलो कि बोरिंग तो है, लेकिन अगर आपको बाइक सही से रखनी है तो ये चीज़ आपको फॉलो करनी पड़ेगी। और ये भाई ऐसा नहीं है कि मुझे नॉलेज नहीं है, भाई 10 साल से बाइक चला रहा हूँ, बहुत बार सर्विस सेंटर गया हूँ, हमेशा खुद ही सर्विस करवाता हूँ बाइक की, और उनसे बात करते रहता हूँ, तो नॉलेज मिला करती है। जैसे जितने आप अलग लोगों से मिलोगे, अलग अलग जगह सर्विस कराओगे, तो सब थोड़ी थोड़ी नॉलेज देते हैं। तो भाई अब मेरे पास इतनी नॉलेज हो हो चुकी है कि मैं दूसरों को गाइड कर सकता हूँ। तो ठीक, इन सब चीज़ों का ध्यान रखना। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आपको पता ही क्या करना है, वीडियो पे लाइक करना, कमेंट करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, keep loving and keep supporting.